हम अभिनुगुप्त को एक आचारी के रूप में, एक शास्त्रकार के रूप में, एक विद्वान के रूप में देखते हैं। लेकिन परंपरा के इतिहासकार के रूप में और उस सारी परंपरा के संग्रहकार के रूप में और उस परंपरा का रचनात्मक संग्रहकार लिए ये तीनों पक्ष जो है वो विलक्षान है अभिनों गुप्त के. दूसरी बात यह है कि इस परंपरा के में आस्तिक नास्तिक शब्द के अर्थ को लेकर के भी थोड़ा इस पश्टता के आवश्रकता है जो आजकल आस्तिक नास्तिक परंपरा का अर्थ हम लेते हैं वो तो यह है कि जो ईश्वर के आस्तावादी वास्तिक और आस्तावादी ह उनको नास्तिक्ता है लेकिन परंपरा में ये अर्थ नहीं लिया गया और वो दोनों की समस्या है यारे तीम समस्या वो भारती संस्कृत की कभी प्रेश्न है भारती canh और भारती दर्शन के इतिहास का भी प्रश्न रश्न है तो इस समवाद श्रंखला का आरंभ जो आचारिय अभिनोगुप्त परकेंद्रित है और संगम टाउक की और से आयोजित है इसका हम सुभारंभ करने जा रहे हैं जिसकी प्रथम कड़ी के रूप आज हम जो चर्चा कर रहे हैं वो आचारिय अभिनोगुप्त परकेंद्रित होगी हमारे सामने अधिनोगुप्त के एक अप्रतिम विशेशग्य, उनके अध्यता और साथ ही यह कहें कि सबसे प्रामानिक आचारिय हमारे सम्मुख बैठे हैं, प्रमान भूत आचारिय हैं और इनके लेखन से, इनके व्याख्यान से, अफिनोगुप्त जिस परमपरा को सूचित करते हैं अथ्वा उसके प्रतिनिधी हैं, वह पूरी परमपरा हमारे सामने जागरित होटी है हम ऐसे मनीशी विद्वान के समक्ष बैठे हैं और उनसे जितना हमारी अपनी बुद्धी है, हम उनसे प्रश्णोत्तर अपनी जिग्यासा प्रस्तुत करके उन प्रश्णों का उन जिग्यासां का समाधान पाने की चेश्टा करेंगे और सर ने क्रिपा पुरुवक इसकी अनुमती दी है, जिन विद्वान का नाम मैं ले रहा हूँ, वो प्रफेसर नवजीवन रस्तोवी जी हैं, आप पदमश्री हैं और आचारे अभिनोगुप्त, श्यावदर्शन के गंभीर अध्यता और उसके विद्वान मरमग्य शुद्याले से संस्कृत था प्राकृत भाषा विभाग के आचारे और अध्यक्ष के रूप में कारी किया है, और वहीं उन्होंने अभिनोगुप्त स्वतंत्र कला शास्त्रिय विदार्शनिक संस्थान लखनोव शुद्याले में उसके मानक निदेशक भी रहे हैं, आप जैसा कि मैंने कहा कि यह एक भारत की विशिष्ट ग्यान परंपरा है, जिसमें हम इन आचारियों को आधुनिक विद्वानों का और आचारिय अभिनोगुप्त और उनकी पूरी परंपरा का एक सम्यक बोध हम प्राप्त करते हैं, तो सर आरंभर मैं कर रहा हूं मंगला चर जैसा कि मैं द्या वहति विधी उतम याह विरिया चवोत्री ये द्वेकालम विधत्त हा शृति विशय गुणा या इस्तिता व्याप्य विश्वं यामाहू सर्व बीज प्रकृतिरिती ये प्राणिनः प्रानवंत प्रतक्षा भे प्रपन्नस तन भिरवतु वस्ता भिर अश्टमूर्तियों की बंदना अभिजान शाकुंतलम के आरंभ में कालिदास कर रहे हैं और एक प्रकार से या प्रासंगे किया समीचीन भी है क्योंकि द्रिश्य काब भी है तो उनके प्रतक्ष रूपों की बंदना वो कर रहे हैं तो इस पक्ष को आगे बढ़ाते हुए मैं आप से जो चर्चा आरंभ करना चाह रहा हूँ सर कि एक आचारी अभिनो गुप्त का जो नाम है जैसा कि हम शास्त्रों में देखते आये हैं ये उनके गुरु द्वारा प्रदत्त नाम है उनका मूल नाम संभव है यह वी राह हो या गुरु के नाम से ही वो विश्यक् अभिनो गुप्त कहना उनको और जैसा कि उन्होंने अपनी टीका का अभिनाम अभिनो भारती रखा तो यह उनकी जो अभिनवता है या नयापन जिसको हम कह लें वह पूरे भारतिये ग्यान परंपरा और उसके वांग में को या उनके लेखन को ध्यान में रखते हुए शे का नाम है रजनीश तो जैसे चंद्रमा की धवल कांती नहीं होती है तो आप में इस सब्सक्राइब किया है मैं समस्ता हूं सुन्दर आलो के सब्सक्राइब जब हम आपने भी लोग के बारे में चर्चा की और कालिदास से शिजू किया तो मुझे एकदम से कालिदास के ही लोग रभुववश का मुझे इस्मरण होता है और वो कहते हैं जैसे एक बाउना बड़े उचे ताल के प्रड़ कफ़क रेना चाहता है और उचक उचक के लेता है और ले नहीं पाता रभुवववश के संब्सक्राइब तो अभिनोगत के सामने मेरी इस्तिती वैसी होती है कि जब भी हम अभिनोगत के बाईरे में चर्चा करते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं उनको पकड़ना चाहता हूं चूना चाहता हूं और वो हर बार मेरे हाथ से चूँचाते है और मुझे लगता है कि शायद ये एक अच्छी बात भी इस अर्थ में है कि लक्ष जो तो मैं एक छोटी सी चीज पर आपको ध्यान दिलाना चाहूंगा कि उनके जो अभिनोगत के परमगरू थे उत्पखदेव तो जब उन्होंने अपनी इशर्त तभिग्या कारी का समाप्त की तो वहां पर भी वो एक बात कहते हैं इती प्रकटी तो मया मार्ग एश थोड़ संप्रदाय की प्रवित्ति ही हो रही है वो करें मैं नवीन मार्ग को प्रकटित कर रहा हूं अब आप देखें यह महां से प्रारंब होते हैं और यही नवता जवाब देखेंगे यह पूरे की पूरी आप यही इस परमपरा में एक नवीनता का बोध जो है वह लगातार ज ऑन्रुब्या भी देखेंगे कि उसको समझाने के लिए बिना नवीनता बोध के हम उसको नहीं समझा पाते हैं अब हम अभिनोगुप्त पर आते हैं अभिनोगुप्त अपनी विचार पद्धति में, विचार विशय में, परंपरा में और जिस प्रकार से प्रस्तुती करण में हर चीज में वो नए है। और ये नवता उनकी जो है, वो एक कर चीज सर्वव्यापी नवता, जिस दिक्षित में वो काम कर रहे हैं। और यह साधना के ख्षत्र से लेकर के दर्शन, सौंदर शास्त्र, काब शास्त्र, कला शास्त्र, उनकी तांत्रिक परंपरा, सब जगे नवता का बोध उनका व्याप्त है। और यह नवता इस अर्थ में महत्वपूर्ण है कि उनमें चरितार्थ होती है। यह दि आपने चर्चा की तो अपने उनके गीतार संग्रह में वो अपनी चर्चा करते हुए कहते हैं कि अभिनव रूपा शक्त ही तद गुप्तो यो महश्वरो देवा, तद वभय यामलम। तो अभिनव गुप्तो आपने दोनों के यामन है तो अभिनव रूपा शक्त ही तद गुप्तो यह आप τञले, आप देखे शक्ति का जो स्वरूप रूप है वो अभिनव है। शक्ति पारिभाशिक रूप से होती है, हमेशा वह जब तक यदि वह नवीन की सरजना नहीं कर सकती नवीन की संभावना नहीं कर सकती तो शक्ति नहीं है और उससे जो अभिनो गुप्त है वो रक्षित है तद गुप्तो जो महेश्वर हो देवा और उसकी बाद उन्हें ने काम क्या किया शक्ति से जिस प्रकार महेश्वर रक्षित होता है अब अभिनो गुप्त की ज इस शक्ति हे दिख्टे से तो शक्ति हो रही है. लेकिन म 미ष्वर को से रक्षित होता है. क्योंकि उस शक्ति से रक्षित है महेश्वर हूं तो तद गुप्तों महेश्वरों gyनohlore ? इनका जो युगनत दभाव है, इनकी युगमता है, इनका जो ये सहभाव है, वो आकर के मेरे में चरितात हुआ है, अभिनो गुप्तम अहम बंदे, अभिनो गुप्तम अपने कोई बंदना कर रहे हैं, अभिनो गुप्तम अभिनो गुप्तम बंदे, अभिनो गुप्तम बं अर्थी के रूप में भी और अध्यता के रूप में भी एक लगातार मेरे मन में ये प्रश्ण उता रहा कि आखिर अवर्णुक्त का नाम क्या है और बहुत खोच करने के बावजूद भी हो सकता कहीं पड़ा हो किसी कोने में भी देखने को नहीं मिला लेकिर नाम पता नहीं में चला कैवल ऊवर्ण काहि़ा इस दो-तीन काहिदा बताती है एक करह बताते हैं कि गुरूओं ने उनको ये संग्या लिए, क्यों दित अदुत का नाम का वियूद उनकी काया है कि ऊकि शंक्र के चर्लों में उनकी रति थी और उस रति की कारन उनकी वने ये प्रसिद्ध एक पदवी के रूप में वह कहते है कि अभेनाव पदवी में प्रतिष्ठत हैं है। नि octopus किये गहें तो यह एक पफ़ावात नहीं एक माननशुशक पद to नहीं कहा जासकता है। लेकिन जिस कारण से झत्यारथी के चात्र के रूप में, ज्यान की अदम में उतकट पे पासा के कारा, उनको यह लेना है. तो यह तो एक उनके नामकरन का कारा है. और अभिनोगुप्ति जब विशेवस्तु को उठाते हैं, कि अभिनोगुप्त की भूमी का क्या है? हम अभिनुगुप्त को एक आचारी के रूप में, एक शास्त्रकार के रूप में, एक विद्वान के रूप में देखते हैं, लेकिन परंपरा के इतिहासकार के रूप में, और उस सारी परंपरा के संग्रहकार के रूप में, और उस परंपरा का रचनात्मक संग्रह करने हो यह तीनो पक्ष जो है वो विलक्षान है अभी नागुप्त के और मैं समस्ता हूँ कि और यह एक जगे पर नहीं जहा जहा पर भी चाहे बो कलापरमपरा हो चाहे बो नाट्रशास्त्र के परमपरा हो चाहे वो धर्शन की परंपरा हो, चाहे वो तंत्रशास्र की परंपरा हो, जिस जगे पर भी अभिरोप्ध हैं, तो परंपरा के आदि से ले करके जितने भी सारे संग्रह सोत्र, उनका संग्रह करते हुए, अभिनवुप्त हमारे सामने उस परंपरा को जब प्रस्तुत करते ह तो वो परंपरा, परंपरा को रूप में ना करके, एक नई आभा से दीप्थ हो करके हमारे साम्यादे, निश्चित रूप से, ये अभिनवुत्वी, तो मैं सुझता हूँ कि इस रूप में हम अभिनवुत्व को ले सकते हैं. सर, आपने जितनी सुन्दर इसकी व्याख्या की सप्रमान, प्रायाहि एक जो आम समझ है, मैं अपने लिए नहीं पूछ रहा हूँ, जो एक सामान्य समझ लोगों की है परंपरा के संदर्व में, कुछ लोग इसको एक विरोधी के रूप में भी देखेंगे कि परंपरा भी ह है और नयापन भी है, इसको कई बार कुछ विरोधी युगमों में भी देखा, समझा जाता रहा है, वरत्मान विमर्शों में, तो यह अभिनव गुप्त के संदर्व में, या अपनी आचारे परंपरा के संदर्व में, यह कितना समिचीन है या कितना तर्क संगत आपको प परंपरा का वित्पत्ति परकर्थ ने है, तो उसका वित्पत्ति परकर्थ तो यह है पर के बाद पर, एक के बाद दूसरा आ रहा है, तो जब भी जो आता जाएगा, वो हमेशा नवीन होता जाएगा, अगर नवीनता नहीं है, तो परंपरा के विल इस अर्थ में है, कि ज दूसरे से विच्छिन नहीं है, वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, और उनमें जो संबंध है, हम उसको एक रचनात्मक कारिकारण भाव का संबंध है, एक क्रियेटिव कॉजेशन है, कि जो पूर्व है, वो पर्व को जन्म देता है, और पर्व का जन्म इसलिए नहीं देता है, कि महाँ पर एक शुष्क कारिकारण भाव है, लेकि इस अर्थ में देता है, कि नवता के बीज भी उसी पुराने में छिपे हुए हैं, तो अक्सर हमारे ये बात कहीं जाती है, कि सनातन और नित्यनुतना, जो सनातन है, वो नित्यनुतना, तो सनाकार्द जो शाश्वत है, उसमें तन ट्रत्य लगा करके जो हम परंपरा बुद कर रहे हैं, उसको बना रहे हैं, लेते हैं तो वो सनातन इसलिए है कि जब से प्रादू वो तब से चल रहा है, तो इसलिए परंपरा चलने का नाम है, पर परंपरा तो एक डैनिमिक कांसेप्ट है, तो इसलिए मुझे नहीं लगता कि नवीनता का इससे विरोध को उत्रो सकता है। और नवीनता भी सच बात यह है कि नवीनता का अर्थबोध भी, नवीनता को हो कि हम एक अप्यक्षिक शब्द मानते हैं, या चाहिए अना पेक्षित शब्द है जिसका कोई अपकर नबीन कह रहा हैं, तो नबीनता तो पेक्षा बुद्धी से ही कही जाएगी. जे, मिश्चितरूप से. तो एनी नबीनता को भी अपने जीवन के लिए परमपरा की जरूरत पढ़ती है. मुझे नहीं लगता कि इन में कोई गिरोध है तो इस संदर्व में सर एक चीज और जानने की मेरी इच्छा है कि इस संपूर्ण शाइव वांगमे में और विशिश करके जो जिसको हम प्राया काश्मीर शाइव दर्शन कह रहे हैं आज कल मेरे ख्याल से कि यह जो अभिधान है काश्मीर शाइव इस संभवता जेसी चेटर जी की जो किताब आई वहीं से आरंब होता है उससे पूर वक्ता कोई संदर्व प्राप्त में आपता आएंगे तो वह शायद दक्षिन में जो शाखाएं हैं उससे कुछ प्रिधक दिखाने के लिए ऐसा कुछ नामकरन किया होगा उन्होंने तो मुखे प्रश्णिया नहीं है, प्रश्णिया है कि इस पूरे शैवशाक्त परंपरा में, जो भारत की शैवशाक्त परंपरा है, उसमें हम एक चीज तो प्रारम हमें देखते हैं सर की सबसे बड़ी कटनाई जो हमारे सामने भारतिये दर्शन को लेकर कि आती है, वो है कि क्या इसका कोई वर्गी करण प्रस्तुत किया गया है परंपरा में भारतिय दर्शन का जैसे कि प्राया आस्तिक नास्तिक कह करके वैदिक अवैदिक कह करके या इश्वर अनिश्वरवादी कह करके इस तरह के कुछ आधुनिक विद्वानों के द्वारा मैंने सभी गरंथों में लगभाग आजकल देखा जाता है लेकिन मैं ये जानना चाहता हूँ क्या परंपरा हमारी आचार ये परंपरा भारतिय दर्शन का कोई वर्गी करण प्रस्तुत करती है और यदि प्रस्तुत करती है तो उसमें जिसको हम त्रिक कह रहे हैं या प्रतविज्या का रहे हैं उसका स्थान कहां सुनिश्चित होगा आपका ये जो प्रश्न है राइनी जी एक ये इसको संश्रिष्ट प्रश्न वानता हूँ संश्रिष्ट प्रश्न ये जितना मैं समझ पाया हूँ उसमें इस प्रश्न के तीन आइश है एक आश्च तो यह है कि काश्मी शेविज्म या काश्मी शेवमत जो हम कहते हैं, तो यह जैसी चर्जर जी का दिया हुआ नाम है, या परमपरा में भी कहीं पर इसकी अन्गुंजों में सुनाई पड़ती हैं, एक आश्च. दुसरा यह कि दर्शनों का जो हम वर्गी करण करते हैं, उस वर्गी करण में कहीं पर काश्मी शेविज्म को हम कहांपर इस्तापित करते हैं या आजकल के शब्दों में कहांपर इसको सिच्वीट करते ह तो एक दूसरा प्रश्ण है, तीसरा प्रश्ण जो मैं समझ पा रहा हूँ, वह यह है, कि जो इसकी तृिक्रित्यादी , प्रहू जो इसका नामकरन हुआ है उसको किस प्रकार के हम सहत पास है, यह chyba प्रश्ण को समझ ए magh जैसीक्रम है, एक एकराइफ Kो लिए तो पहली बात टो ये कि जैसीटरजी के मूँने दक्शनकी से जैसीटरजी उन्हीं की प्रुस्तकत लिख़ा है। मुझे लगता है, 911 और 1913 में अप्काशर कौई और उन्होंने, चुकि मुख्य रूप से उनके सामने उस काशमीर के ही आचारिय थे. गरंते बहुत कम प्रकाशित हुए थे. शायद एक आपकित्व प्रकाशित थी थी ती शायद परमार सार शिवसूत्र, यह एक रस्तु के प्रकाशित थी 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 तब तक कोई अन्य करने प्रकाशित थी और वो संपादक थे, मुख्य संपादक थे. तो उस समय उन्हें आचारियों को देखते हुए इसका नाम काश्मी श्यविन देखा। अब यहां पर मैं एक चोटा सा प्रश्न संभवत आपने नहीं पूछा लेकिन मैं उसको भी देखा। और यह प्रश्न है कि यह एक तरह से भागोलिक नाम करना हो गया, जब हम काश्मी काश्मीर के अंदर बहुत सारी परंपरायं पनपी श्यव दर्श्न को लेकर करके और श्यव मद्ध करना है। जिवे बड़ा व्यापक है। और मैं समस्ता हूँ कि देश भर में जिस तरह से भी आपने कालिदास का मंगाराश अभिज्ञान शाकुतलम का मंगाराश अश्टमूर्थी की बात की, तो कम से कम शेख दरिशन की आठ परंपरायं तो देश के अंदर हैं। दॉक्टर हमकि क्योंकि जहां पर हम केवल अद्वईत मूला जो पधतियां हैं। उन्हीं को लेकर करके हम काश्मीत शव्याई की बात करते हैं। और जो हम काश्मी शर्व की बात करते हैं, तो केवल हम शेव दर्शन परमपरा या साधना ज्यान परमपराओं की बात नहीं करते हैं, शेव की जो अनुशक्त शाक्त परमपराएं हैं, हम उनकी भी चर्चा उसमें करते हैं, तो अद्वाइत वादी शेव और शाक्त परमपर का यह विरुद है काश्मी शगुद। अब यहां पर एक बात यह उठी, सच बात यह है कि काश्मीर में इनके उद्भव होने की जो चेतना है वो केवल जेशितर जी की नहीं है। अब इसमें जिये की महश्वर अनंद जो केरल के हैं और जिनकी महारत्य मंजीर पुस्त बहुत प्रसद है, तो उनके जो परम गुरु थे शिवानंद, उन्हों ने एक नित्याश्वरेश्यान और तंतर पर एक टीका लिखी और उसकी का नमता रिज्ववर्शिनी, तो रिज तो उसमें कहते हैं के संप्रदाय स्यास्य काश्मीर देश्वद भूतत्वार, यह महाँ चर्चा, तो इस संप्रदाय का उद्भव है, वो काश्मीर में हुआ है, इसकी चर्चा हमको वहाँ भी मिलती है, यह दूसरे शब्दों में, महेश्वारंद की परंपरा के आचारिये काश्मीर से आय हुए रण को स्वीकार कर रहे हैं, और यह बता रहे हैं कि जिस परंपरा का आसूत्रन और पनलवन कर रहे हैं, वो वस्तव उन्हें काश्मीर से प्राप्त है, लेकिन बीच में यह कर्म टूप जाता है, और अब रहे हैं कि हमारे यहां दूसरा प्रश्न का जो आइश्या आपका, वो यह है कि हमारे यहां जो दर्शन और दर्शनों का वर्गी करां, तो जो दो तरीके, एक तो आस्तिक और नास्तिक, अब आस्तिक नास्तिक को भी ले करके, यह पता नहीं कि कब यह ब्यावजन जिन लोगों ने च्छे दर्शन और दर्शनों को लेकर एक तरेसं का संग्रा या समच्य इसकी चर्चा की हरिभद्रसूर इत्यादी सारे आचारियों से, कहीं पर उन्होंने आस्तिक नास्तिक शब्द का प्रयों नहीं किया. तो इसके मायने ये है कि ये परंपरा बात की है. दुस्तिक नास्तिक शब्द के अर्थ को लेकर भी थोड़ा frei प्रश्टता की आभश्र रखता है. जो आजकल आस्तिक नास्तिक परंपरा का अर्थम लेते हैं, वह तो ये है कि जो इश्वर के आस्थावादी वास्थिक और जो इश्वर के नास्थावादी है उनको नास्थिक करते हैं लेकिन परंपरा में यर्थ नहीं लिया गया है जो वेदों की सत्ता में विश्वास करते हैं वेदों के प्रामानिय में विश्वास करते हैं उनको आस्थिक कहा ग तो इस प्रकार से आस्तिक और नास्तिक ये भेद सामानी रूप से किये गए। लेकिन जो हमारे सामने संग्रह ग्रंथों प्लपते हैं। लेकिन कहीं पर भी आस्तिक नास्तिक की वात नहीं आचाए। ये बात जरूर है कि इस प्रकार का वरगी करण तो नहीं हुआ। लेकिन दूसरे ढंग से दर्शनों के नामकरन अवश्य हुए। और उन नामकरनों के आधार पर उन दर्शनों में एक हमारे प्रवित्ति देख बिलकुल इस पश्ट दिखाई देती है और वो यह दर्शनों के अंदर एक पवर्वा परिय की जिसकों आप कहते हैं की उर्द्वा धर्वाब की। और कि हमने जैसे हरिभद्र सूरी में यह नहीं दिखाई देता लेकिन यहां तक आते हैं। इसके बीच में काश्मी शेव देता, लुग वहां पर भी स्वेम अभिनवगुत के गूंतों में इसी पंचमानदिक ग्नादिकार के पंचमानदिक में ही जब बीच में को लेते हैं। लेकिन वह पर विचे तरवायत यह हैं कि अभिनवगुत पर चार बाख से लिए करके अपने संप्रदाय तक काते हैं उसमें बहुत धुभी आते हैं, नयाय भी आता है, चारवाग भी आते हैं, तो इस प्रकार से उस सारे दर्शनों को ले रहे हैं। इसकी जो व्यक्षा करते हैं, तो वेद से उठाते हैं, वो असद ब्रम्हवादी से ले करके, वो त्रिक दर्शन परंपरा तक ले करके आते हैं, तो एक इस प्रकार का, वर्गी करन की बात, बात के फिर हमको दिखाई देती है, और ये वर्गी करन गंभीर रूप से आज के दो विद्वानों में दिखाई देता है, एक तो सर्वदरशन संग्रा के जो संपादक रहे हैं, वासुदेव अभ्यंकर जी, उन्हों ने जो अपनी भूमिका में एक प्रकार से उन्होंने वर्गी करन किया, और पहुत सुन्दर दरशनों का वर्गी करन किया, और एक बिल आज की दर्ष्टि से कम से कम जमभिनों को समझते हैं, तो मुझे लगता है, उतना प्रासंगी शाहिद नहीं है. तिसरी प्रशन पर हम आपके आजाते हैं, इस दर्षन के इसका पारंपरिक नाम है, वो तो एक तरीके से त्रिक दर्षन है, दो तरीके से, एक तांत्रिक विरुद है, तांत्रिक विरुद में तो हम इसको त्रिक कहते हैं, और बहुत सारे सहुदर दर्षन, तो अम एक तरे स तरिक जो है विशिष्ट दर्शन का भी बोट कराता है और पूरी जो तांत्रिक परंपरा में आने वाले दर्शन हैं उनका भी एक तरीके से अद्वाइत उनका भी बोट कराता है तो एक तो तरिक शब्द का हम वहाँ पर इस अर्तमित इस पर दूसरी और जो अधारनात्मत है और वहीशारी द्रश्टी से बात करते हैं तो दूसरा विरुदहम को मिल जाता है और वह दर्शन है तरफिष्ट्प प्रति खिग्या दर्शन के यह जो सारे दर्शन हों उँकी सबके अपने महतोंकोन आया में है, लेकिन जो मुख उनकी विचारना है, और केंदरी विचारना है, उसका निर्वचन और व्याख्यान. और प्रमानन आह करके वह जो होता है, तो वह प्रत्विग्या की विरुद को लेते हैं, प्रत्विग्या का नाम जब है, इस प्रकार से इस दर्शन को, तो काश्मीर शेविज्म को हम इस अर्थ में समझ से नहीं सकते हैं. एक जो और प्रशन हमारे सामने उपस्तित होता है सर, कि इतना महत्वपोड़न दर्शन और संभवता उतना ही प्राचिन जितना कि हम दूसरे दर्शनों को समझते हैं, आगन परंपरा को ध्यान में रखें, तरेंबकनात से आरंबकर करके, श्रीनाथ, आमर्दकनात, तरेंब पीड़ी से नामों लेख भी करते हैं, और तब उनके परंपरा में आगे उत्पल देव जी, लक्ष्मन गोपत जी फिर अभिनाव गोपत आदी, ये परंपरा स्वामी लक्ष्मन जू तक प्राय हम मान के चलते हैं कि अब चिन्न रूप में चली आए, तो ऐसा भी नहीं है कि कश्मीर जो है भारतिये विद्वानों या आचारियों की दृष्टे से कभी ज्यान की दृष्टे से ओझल रहा हो, और केवल शैव दर्शन की आचारी हैं नहीं, दूसरे दर्शनों की आचारी भी वहां से आते रहें, जैसे जैनतभटे हैं, मुकल भटे हैं, आदी, औ और अभिनोगुप्त चर्चा में न रहे हो, ऐसी भी बात नहीं दिखती, क्योंकि प्राया सभी विभागों में आजकल, चाहे साहित्य का विभाग हो, चाहे दूसरा, और साहित्य में भी हिंदी, संस्कृत, सब जगह, अभिनोगुप्त के रस, मिमामसा की चर्चा होती ही है, धन्या लोग की चर्चा होती है, भिनोग भारती की चर्चा होती है, तो यह सब कुछ रहा, लेकिन इसका कोई कारण विशेश समझ में नहीं आता, कि फिर इस पूरी काश्मीर की ज्यान परंपरा की, या वहां की आचारिय परंपरा या श्यवर परंपरा की, एक तो भा प्रतिय आचार्य परंपरा है, उसमें कोई विशेष इसका उलेख नहीं मिल रहा है, मानले पूरुपक्ष के रूप में भी कम से कम श्रीमाधवाचार्य ने अपने सर्वदर्शन संग्रह में एक अध्याय तो लिखा प्रतिविग्यादर्शन के नाम से, लेकिन संभावता ना उन से पहले और ना उनके बाद कोई ऐसा प्रतिनिधी आचारे हमारे सामने या महत्वपर्ण आचारे हमारे सामने आते हैं, जिन्होंने काश्मीर के इस शैव दर्शन या प्रतिविग्या या त्रिक को अपनी ज्यान चर्चा में, अपने ग्रंथों में कोई विशेष सस्थान दिया हो, चाहे पूर्वपक्ष के रूपने, चाहे अन्य रूपने भी, इसका क्या कारण, दोनों इस्थितियों में में पूछ रहा हूं साई, कि एक तो अपनी पारंपरिक जो आचारे पद्धती है, उसमें और जो आधुनिक जो विश्विद्याले ये तंत्र ह हमारा है, उसमें भी कोई पाठ्यक्रम में इसका बहुत समचित प्रतिनिदित हुआ हो काश्मीर शेव दर्शन का, ना दर्शन के विभागों में, ना साहित्य के विभागों, ना ही सौंदर शास्तर जहां पढ़ाते हैं, तो इस प्रकार की उदासींता या उपेक्षा का क कारण रहा हूगा? जो मेरे मन में आया आपको देता हूं। पहली बात तो आप आप भी आपने ध्यान दिया। आप तो आज की बात कह रहे हैं। कल्हन ने जब राज तरंगनी लिखि वार्विशत आप देम तो कल्हन ने तो काश्मीर की इतिहासकार थे। और कल्णन तो कुछ काश्मी शेफदरिशन के एक आताजारियों के चर्चा भीकी, जैसे चक्रवानु के चर्चा करते हैं. करते हैं राजनीतिक प्रसंग में हैं, लेकिन राजनीतिक तांतरिक प्रसंग दोनों में करते हैं. एक बड़े सम्वान सूचक शब्दों में करते हैं और वो कल्ट की करते हैं. और वो कल्ट की करते हैं कि अवन्तिवर्मा के काल में कल्ट जैसे सिध्ध प्रतिवी पर और दीन होई, बड़े शटवाया है. लेकिन कल्लट सिद्ध के रूप में तो प्रसिद्ध हैं, कल्लट दार्षनिक के रूप में प्रसिद्ध नहीं हैं, यदि भी स्पंदकारिका को लेकर के कल्लट को दार्षनिक के मांगते हैं, लेकिन उसके बाउजुद्धी प्रसिद्धी उनके उस प्रकार के नहीं है, लेक आप देखिए कि इसके लिए थोड़ा सा हमको इस ज्ञान परंपरा को तीन हिस्सों में विखंडित करना पड़ेगा, विखंडित मत कहीं, विभाजित कहीं है. विखंडित करना पड़ेगा, एक परंपरा तो काविशास्त्र की परंपरा, बलकि आप सौंधर शास्त्र के अंतर को लोग नहीं सुमस्थे, और काविशास्त्र और सौंधर शास्त्र को अरूपित करते हैं, तो यह एक अभी भी चल रहा है। लेकिन उस बात में नजा करके तो जो काविशात्री परंपरा है उसमें तो काश्मीर शेय परंपरा का तो हम नाम ना लें लेकिन अभिनोगृत का नाम बहुत आता है। और कोई आचारी ऐसा नहीं है, जो कि उस परंपरा में भिनोगुत का नाम न लेता है। और वो परंपरा केवल यहां तक की, आप यह समझे कि वो परंपरा अठारवी शदापदी तक जब पंडितरा जगनात तक हम आते हैं, तब तक वो परंपरा हमें मिलती है। और हमें कहीं तो सिध्धान्त की दर्ष्ट से और कहीं पर नाम के साथ सिध्धान्त की दर्ष्ट से हमें काश्मी शेव लेक मिल जाता है। दूसरी परमपरह हमारे पूरि परमपरह नेकरद काश्मिष्यव परमपरह दिखाई देती है, और वह हैальным और सादनापध्यदी है, तो आप भी देखिएगा, इस पूरी परमपरह, की चर्चा हमें नेपाल में मिलती है, और काफी आगे तक मिलती है, दूसरी तरफ हमें केरल में मिलती है, काफी आगे तक मिलती है, हमें महाराष्ट्र में मिलती है, संत ग्यानेश्वर तक हमें मिलती है, गुजरात में मिलती है, नरसी महता तक मिलती है, तो यह जो साधना परमपरा हमें, भासकर राय दक्षन भारत मे तो साधना की परमपरा में वो कहीं न कहीं पर हमें दिखाई पड़ जाती है, जिस परमपरा के बारे में एक बिल्कुल अंदकार चाया हुआ है, वो है दर्शन की परमपरा, वो दर्शन के इतनी कहना चाहिए, वो बहुत ही महत्वपून के लिए प्रस्टम में समझता हूँ और इस पर विद्वानों और वो दोनों के समस्जा है. वह भारती संस्कृत का भी प्रश्न है, भारती इतिहास लेखन का भी प्रश्न है, और भारती दर्शन के इतिहास का भी प्रश्न है, तो तीनों प्रश्नों में हम इस परंपरा को, इतनी महती परंपरा को हम इग्नोर कर देते हैं, या उसका नामों लेख तक नहीं आता है, औ और एक बड़ी सच बात तो यह, कि एक तरीके से इस प्रकार का विस्मर निश्चतु है, वो बड़ा आत्मगाती विस्मर हुआ है. भारती दर्शन के विकास के लिए जिस प्रकार तेंगे शार्वाक की जो महिमा है, शार्वाक की विमा चाहें जैसे रहे हूं. लेकिन चारवाक बंद बनते हैं जहां से बАरतिधी द्रशन ख़ड़ा होता है। और पूर परक्ष बना करके चारवाक की बनता, पुर मुंद द्रशनों को जोडता जाता है, पूर पक्ष की आसना करता। उसी प्रकार से उसके बाद, यानि इस कणियों में कई पढ़ियक्डियां जोडती हैं उसके भाइध हमारे पास बउद्ध, बउद्ध पूरपक्ष बन जाते हैं और वो पूरी तथाकथित आस्तिक परमपरा के पूरपक्ष बन जाते हैं. और यदि बहुद्धों का और भारति आस्तिक परंपरा का या हिंदू परंपरा जिसको हम कहते हैं इस शब्द का प्रवग नहीं कर तो इसमें जो आदान प्रदान और क्रिया प्रतिक क्रिया और संघर्ष हुआ है और उसमें जो हमारी वैचारीगी का उनमेश हुआ है और ज सारी कि सारी चीज़ें उस सबसे हम वंचित रह गए यदि हमने बाद की परंपरा में यदि हमने इसको पूरपक्ष बनाया होता तो शायद हम समझते हैं कि भारत के दर्शन का जो हमारा विकास है एक तरीके से समझें कि दस्नी बार्वी के बाद यदि हम गंगेश को छोड़ हो गें तो एक तरीके से भारती धर्शन में मौनिक चंतन। एक तरीके से रोक लग जाते हैं Mayaprist अब रुद्ध होता दिखाते हैं लेकि आज कल के बहुत से बिद्वान कि चंतन और correction हुँआ है मेरा ये रहनना है कि नहीं उनकी कहना चाहिए में तो अंतर हुआ है लेकिन दशन की जो उठनी चाहिये थि वह इस पीरिड में जयाइ नहीं उठी नुठ एक तरफ परjs नहीं नुख्सान हुआ है अकारन मुझे इसंभवता और आज भी है लेकीन गुप स्थी को इंचान्स परंपटोलगा से उनको और उसके भॉच्तुशिर्प है पूरी की पूरी की पूरी काश्मी शेव परंपरा को एक साधना की परंपरा मान लिया, एक उसे काश्मी शेव परंपरा मान लिया इसे लोचन आज भी चल रहा है ओर आज भी मेसा पढ़ रहा है। हमारे सामने परमपरा है, लेकिन नहीं, तो मुझे लगता है कि ये मुख्य रूप से हम उस पक्ष की तरफ गए नहीं, ये दोश आज भी अच्छा, चुकि हमने इनके दार्षनिकों को दार्षनिक माना ही नहीं, हमारी परमपरा में लोग आये नहीं, तो स्वहाविक है कि एक तो जो भारती अब आपने उत्तर के अंते मैंश में आना चाहते हैं, कि सच पूछिए तो अभिनोगत को तो हम पूरी तरफ भूल गए थे, या हम पूरी परमपरा को भूल गए थे, इसका जागरण कम होता है, इस द्रष्टे से ये श्रताबदी बह पर जीवन का खाल है, और काश्मीर के अंदर ये परमपरा चली आ रही है, आचारे महताप जी के महताप काक के रूप में, राम जी के रूप में, फिर हमारे लक्ष्मान के रूप में, लेकिन वहाँ पर भी आभी देखेगा, वहाँ पर भी वह साधना परमपरा के ही लेकिन निश्चित रूप से विस्तार देने बाद लिए जिस रूप में दर्शन के प्रश्णों पर हम विचार करते हैं, वो विचार नहीं हुआ, इसका श्रे यदि किसी को देना चाहिए, तो इसका श्रे हमारे गुरू को में दा है, कांटी चन्त पांडे चाहिए कि 1935 में उन्हों ने जब रस का अध्यान करना प्रारम किया, तो उन्हों ने लगा कि पहले तो उनको अभिनुट का अध्यान करना चाहिए, और जब अभिनुट का अध्यान करना चाहिए, तो उनको लगा कि पूरी परंपरा का अध्यान करना है, और अभिनुट जो है, वो परंप को इछ जाता हैं पूरे विश्वष्व भर मेट पहले देश में, यदि अभिनोगप्त को और काश्मी शेव दरशन को प्रतिष्धित करने का किसी को नैतिक श्रे दिया जाना चाहिए तो श्वेश कांचे वह दोनों ग्रम्त जो हैं एक दूसरे के पूरत रूप में पढ़े जाने चाहिए उन्हों में अलग से लिए पढ़ना चाहिए यह उन्होंने यह उनके बहुत बड़ा अंठी दूश है तो इस रूप में हम एक छोटे से एक अनुशंगर थोड़ा से अनुपर और वह यह की एक थोड़ा से विचलन देखते हैं और अपवात कह लीजिए कि इस काश्मी शेविद्म की थोड़ी बहुत आलोशिना आज के जमाने में जो कहिए कि जो में इस्ट्रीम फिलोस्फी इसको कहते हैं उसमें एक तो संगर मलाल पांडे जी ने आज के लगभक चालिस देखा था उसकी आलोशिना की थी उस जमाने के दरिश्टे देखा जा तो बहुत अच्छा लेग था और जो वास्तविक आचारिय परंपरा में जिसको हम कह सकते हैं वो मैं कह सकता हूं कि इसमें और जिसमें पूरपक्ष बनाया है और वो है शंकर चाहितनी भारती जिन्ह उस भूमिका में उन्होंने काश्मी शेवदरिश्टीर को पूरपक्ष बना करके और वेदांत को उत्तरपक्ष बना करके उन्होंने इसकी अलोशिना की हम लोग ने उनके अवदान को याद किया उसकी कड़ी के रूप में ही हम आपको देखते हैं और आपके ग्रंथों की जो महत्ता है और उसने जितना कारिय किया है आपके व्याख्यानों ने और आपके ग्रंथों ने उस वरतमान पीधी को इस पूरी ग्यान पर समगरता में आपके ही सारस्वत उद्ध्योग का फल में मानता हूँ और इससे सभी लाभानवित होते हैं नहीं पिड़ी में जितने हम देख रहे हैं नए लोग आ रहे हैं वो आपके ग्रंथ और प्रफिसर कांती चंदरपांडे जी के और इस विश्वद्यालिय तंत्र में और भी जो आ आख्यान का काल हम कह सकते हैं पुनर जागरन का भी जैसे हम मांग सकते हैं तो इस द्रिष्टी से तो महत्तपुर्ण है पुनराविष्कार के एक बात कहीं लेकिन अब यहीं हमें आप जैसे मनिश्यों के मार्ग दर्शन की भी अपक्षा रहेंगी कि अभिनाव वप्त या पूरी त्रिक परंपरा के अध्यन की जो दिशा है वह सुनिश्चित रहें